जय हिंद साथियों, स्वागत है आपका एक बार फिर से आपके अपने YouTube channel RS education center पर। साथियों, इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं Computer जो Sangank भर्ती है, जिसका एग्जाम राजस्थान कर्मचारी चयन बोर्ड ने आयोजित करवाया था। बिल्कुल आज इसके दो गुना अभ्यर्थियों का जो परिणाम है साथियों वो जारी हो चुका है। अब आपका समय है डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन का एक महत्वपूर्ण स्टेज, जहां पर बहुत से कैंडिडेट एक छोटी सी गलती के कारण साथियों भर्ती प्रक्रिया से है वो बाहर कर दिए जाते हैं। तो इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं जो आपके लिए काम की चीज़ें रहेंगी उस पर मैं आपको शुरू में ही बता देता हूँ। सबसे पहले हम बात करेंगे जो आपके डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन की जो प्रोसेस रहेगी उसके बारे में। उसके बाद में dv के समय आपको डॉक्यूमेंट कौन-कौन से चाहिए, ये सबसे महत्वपूर्ण पार्ट आपके लिए इस वीडियो का रहने वाला है। इसके बाद में आपका एफिडेविट, आपको शपथ पत्र कौन-कौन से बनवाने हैं। इसके बाद में साथियों आपका जो कास्ट सर्टिफिकेट और जो मूल निवास है इसको लेकर भी काफ़ी डाउट्स आपके मन में रहते हैं, तो इस पर भी चर्चा करेंगे। और उसके बाद में इनकम सर्टिफिकेट, जिस पर सबसे ज़्यादा आपके मन में संशय बना रहता है, ये तमाम सवाल साथियों आपके इस वीडियो में क्लियर होने वाले हैं। तो वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा और अगर आपके लिए ये जानकारी उचित रहे तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें, ताकि इस भर्ती से संबंधित हर इंपॉर्टेंट न्यूज़ आपको लगातार मिलती रहे। तो साथियों सबसे पहले हम बात करते हैं कि आपके डॉक्यूमेंट आपको कौन-कौन से चाहिए। तो डॉक्यूमेंट की एक लिस्ट है, इसके अकॉर्डिंग ही आपको साथियों अपने डॉक्यूमेंट आपको तैयार कर लेने हैं। उसके बाद में डॉक्यूमेंट को लेकर आपको कोई भी समस्या नहीं आएगी। तो सबसे पहले हम बात करते हैं जो डॉक्यूमेंट सबसे पहले आपको रेडी करना है वो स्क्रूटनी फॉर्म। स्क्रूटनी फॉर्म हालांकि अभी नहीं है, जैसे ही आपका दस्तावेज सत्यापन का प्रोग्राम अलग से आएगा कि dv आपका कब से कब तक होने वाला है, उस समय आपकी एस एस ओ I D पर साथियों आपको एक लिंक या एक फॉर्म आपको प्रोवाइड करवाया जाएगा। वो फॉर्म आपको ऑनलाइन ही ई मित्र से आप खुद भी उसको भर सकते हैं अपने घर पर। तो वहाँ पर ये स्क्रूटनी फॉर्म जहाँ पर आपकी एजुकेशनल डिटेल्स रहेंगी, इसके अलावा अगर आपकी और कोई क्वालिफिकेशन है, स्पोर्ट्स वगैरह जो भी है आपकी, यानी तमाम जानकारियाँ आपकी मूल निवास जाति प्रमाण पत्र से लेकर तमाम जानकारियाँ हैं वो इस फॉर्म में साथियों फिलअप की जाती हैं। पहले ये फॉर्म है वो ऑफलाइन था, लेकिन अब ये ऑनलाइन कर दिया, तो आपको ऑनलाइन ही भरना होगा। और उसके बाद में जैसे ही ये फॉर्म आप सबमिट करते हैं तो एक आपको साथियों सौ रुपये का फीस पेमेंट भी यहाँ पर करना होता है। तो इन दोनों का प्रिंट आउट आपको लेना है, खास करके इस चीज़ ध्यान रखना है, फॉर्म फिलअप ही नहीं करना है, इसके साथ में आपको इनका प्रिंट आउट भी लेना है दोनों का, ठीक है। दो दो कॉपी आप इनकी प्रिंट आउट ले लीजिएगा। इसके बाद में साथियों अगला जो डॉक्यूमेंट है, बहुत अच्छी बात है, बहुत से कैंडिडेट ये सवाल करते हैं कि हमारे पास एप्लीकेशन फॉर्म नहीं है, लेकिन अगर आपके पास में अवेलेबल है तो आप डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के समय उसको लेकर ज़रूर जाएं। अगर नहीं अवेलेबल है तो वहाँ पर साथियों आपको ये एप्लीकेशन फॉर्म मिल जाता है, उसकी फ़ोटोकॉपी भी आपको मिल सकती है। ये मतलब दूसरा मौका है, लेकिन अगर आपके पास में है तो पहले उसको यूज़ करना है। आप अपना एप्लीकेशन फॉर्म है जो इस भर्ती के लिए आपने फॉर्म अप्लाई किया था वो साथ में लेकर जाना है। इसके बाद में अगला जो डॉक्यूमेंट है वो टेंथ क्लास की मार्कशीट और सर्टिफिकेट, ये सबके पास में आपके पास में अवेलेबल होनी चाहिए। ऐसा नहीं है कोई फोटोकॉपी लेके वहाँ पे पहुँचे, जितने भी दस्तावेज मैं आपको बता रहा हूँ वो सारे ओरिजिनल डॉक्यूमेंट आपके वहाँ पर चेक होने वाले हैं। इसके बाद में ट्वेल्थ क्लास की मार्कशीट और ट्वेल्थ क्लास का सर्टिफिकेट, ये दोनों को लेकर जो सबसे कॉमन डाउट आपका रहता है वो मैं क्लियर कर देता हूँ कि बहुत से कैंडिडेट बोलते हैं कि मेरे पास तो सर्टिफिकेट नहीं है। अगर आपने ये एग्जाम टेंथ और ट्वेल्थ की अगर दो हज़ार छः सात के आसपास क्लियर की है ठीक है, तो उस समय आपका जो सर्टिफिकेट और मार्कशीट है वो दोनों अलग अलग आते थे, तो वो दोनों आपके पास में होना चाहिए। लेकिन अभी माध्यमिक शिक्षा बोर्ड ने ये व्यवस्था कर दी है कि दोनों ही आपके सर्टिफिकेट और मार्कशीट एक ही आपकी सीट पर यानी एक ही पेपर में आपको दोनों मिल जाते हैं, तो वो आपको दोनों ही वैलिड रहने वाले हैं, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। ठीक है, फिर भी अगर एक चीज़ और क्लियर कर देता हूँ कि बहुत से कैंडिडेट का ये डाउट रहता है कि टेंथ क्लास की मार्कशीट और ट्वेल्थ क्लास की मार्कशीट, इन दोनों में मेरे सरनेम में मिस्टेक है, मेरे पिताजी के नाम में मिस्टेक है, अगर किसी प्रकार के भी नाम में मिस्टेक है तो आपको नाम उपांतरण का डॉक्यूमेंट यहाँ पर जो एफिडेविट है वो बनवाना पड़ेगा। इसको लेकर आपके मन में कोई डाउट नहीं रहना चाहिए। और ये नाम उपांतरण का जो शपथ पत्र आपका बनने वाला है वो पचास रुपये के स्टाम्प पेपर पर बनेगा। इसका फॉर्मेट आपको Telegram channel R S education centre पर उपलब्ध करवा दिया गया है, वहाँ पर जाकर आप ये फॉर्मेट ले सकते हैं। इसके बाद में ट्वेल्थ क्लास के बाद में साथियों जो अगला डॉक्यूमेंट आपका रहेगा वो रहेगा, देखिए जो सबसे महत्वपूर्ण डॉक्यूमेंट है, यानी जो यहाँ पर जो डिग्री यहाँ पर निर्धारित की गई है उसके बारे में चर्चा कर लेते हैं। हालांकि आपने फॉर्म अप्लाई किया तो आप सबको पता ही रहना चाहिए कि कौन सी डिग्री वाले कैंडिडेट ये फॉर्म भर सकते हैं और कौन से वाले नहीं भर सकते हैं। ठीक है, तो यहाँ पर देखिए क्लियरली बोला गया है कि किसी भी मान्यता प्राप्त विश्वविद्यालय से या तो आप मैथ से, गणित से या सांख्यिकी से या फिर इकोनॉमिक्स से, इनमें से किसी एक से आप ये है जो आपकी स्नातक की जो डिग्री है वो कंप्लीट होनी चाहिए। ठीक है, अगर ये नहीं है तो फिर आपके पास में जो भारतीय सांख्यिकी संस्थान जो कोलकाता वाला है उसके द्वारा पार्ट वन का जो एबीसी का कोई भी एक प्रमाण पत्र है वो आपके पास में होना चाहिए। दोनों क्वालिफिकेशन में से एक क्वालिफिकेशन आपके पास में हंड्रेड परसेंट होनी चाहिए। अब इसके साथ में और क्या मांगा है, जो Computer वाला सर्टिफिकेट है उसके बारे में बताया इन्होंने कि या तो इलेक्ट्रॉनिक्स विभाग है जो भारत सरकार के नियंत्रणाधीन जो ये संस्था है उसके द्वारा वो सर्टिफिकेट आप सब कॉमन रूप से उस चीज़ को जानते हैं Computer फील्ड से, तो वो सर्टिफिकेट जो है आपका वो इसमें वैलिड होने वाला है। उसके बाद में जो N I E L I T Delhi का जो Computer संकल्पना का जो प्रमाण पत्र बनता है वो भी आपके पास में अगर है तो वो भी वैलिड होना चाहिए। अगर ये भी नहीं है तो फिर आपके पास में साथियों जो व्यावसायिक प्रशिक्षण स्कीम की तरफ से जो एक, आपका Computer ऑपरेटर एवं प्रोग्रामिंग सहायक का जो आपका जो प्रमाण पत्र बनता है अगर वो है आपके पास में तो वो भी वैलिड है। अगर इनमें से भी नहीं है तो फिर आप किसी भी विश्वविद्यालय से जो मान्यता प्राप्त जो संस्था है उससे Computer विज्ञान जो Computer साइंस या Computer एप्लीकेशन में डिग्री या डिप्लोमा आपके पास में होना चाहिए। अगर ये भी नहीं है तो किसी भी एक माध्यमिक शिक्षा बोर्ड से आप Computer विज्ञान और Computer एप्लीकेशन के साथ जो सीनियर सेकेंडरी है वो आपने पास आउट की है तो भी आप यहाँ पर वैलिड होने वाले हैं। अगर आपके पास में ये भी नहीं है तो फिर राजस्थान में या फिर कहीं से भी एक जो पॉलिटेक्निक संस्थाएं हैं वहाँ से आपने Computer साइंस या जो Computer इंजीनियरिंग है वहाँ से आपने डिप्लोमा किया है तो वो भी इसमें वैलिड रहने वाला है। या फिर जो अपने राजस्थान में जो वर्धमान ओपन महा जो वर्धमान ओपन यूनिवर्सिटी है वहाँ से अगर आपने जो आर एस सी I T वाला डिप्लोमा किया है, ठीक है, ये हिंदी में नाम दिया गया है लेकिन अगर इसका इंग्लिश आप वर्जन देखेंगे तो वो R S C I T है, ठीक, जो आर के सी एल कंप्लीट करवाता है, अगर आपके पास में वो है तो वो भी वैलिड रहने वाला है। तो ये तमाम डॉक्यूमेंट्स जो महत्वपूर्ण है ये खास करके आपके पास में होना चाहिए। टेंथ ट्वेल्थ का तो सबके पास में मिल ही जाएगा, लेकिन डाउट इसमें क्रिएट होता है। तो आपके पास में सबसे पहले जो पहले जो यहाँ पर जो योग्यता दी गई है इन दोनों में से एक होनी चाहिए और बाद में जो सेकंड पॉइंट में जितनी भी योग्यताएं दी गई हैं इनमें से एक योग्यता आपके पास भी होनी चाहिए, तभी आप डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए क्लियर होने वाले हैं। ठीक है, इसके बाद में साथियों अगला जो डॉक्यूमेंट है वो आपका रहेगा यहाँ पर डोमिसाइल सर्टिफिकेट और कास्ट सर्टिफिकेट। इनको लेकर आपके मन में काफ़ी डाउट रहता है कि मैंने एग्जाम सॉरी जो आपका फॉर्म की लास्ट डेट थी उससे पहले का मेरे पास में नहीं है, उसके बाद का है, तीन साल पुराना है, चार साल पुराना है, क्या करना है। तो देखिए सबसे पहले दो चीज़ें क्लियर कर देता हूँ, जनरल और ईडब्ल्यूएस, इन दोनों को अपना कास्ट सर्टिफिकेट नहीं देना है। इसके अलावा S C, S T, O B C और एम बी सी, Rajasthan में जो कैंडिडेट हैं, बाहर के कैंडिडेट नहीं बता रहा मैं, अगर राजस्थान का कोई S C, S T, O B C और एम बी सी का कैंडिडेट है तो उनको अपना कास्ट सर्टिफिकेट देना है। एम बी सी वालों के लिए ओ बी सी का ही जो सर्टिफिकेट है वही मान्य है, ठीक है, उसमें कोई दिक्कत नहीं है। इसके साथ में इनकी योग्य जो क्वालिफि जो आपका टाइम है, टाइम पीरियड है कि इनकी जो वैलिडिटी है वो क्या रहेगी। तो इसके लिए देखिए पहले ही व्यवस्था थी कि तीन साल पुराना होना चाहिए, एग्जाम जो फॉर्म की लास्ट डेट है उससे पहले का होना चाहिए। तो अब ये क्या है कि नया रूल यहाँ पर जो बीसीआई भर्ती थी उसके बाद में कार्मिक विभाग ने निकाल दिया है इसको लेकर कि अगर कोई कैंडिडेट आवेदन की अंतिम तिथि, आप इस रूल को पढ़ लीजिएगा, लेकिन जो कॉमन बात है वो मैं आपको बता देता हूँ कि आवेदन की अंतिम तिथि के बाद का अगर आपके पास में कोई सर्टिफिकेट अगर आप पहले का नहीं दे पा रहे हैं तो फिर आपको एक शपथ पत्र देना पड़ेगा। शपथ पत्र का जो फॉर्मेट है वो क्या रहने वाला है, तो वो फॉर्मेट आपको Teligram पर उपलब्ध करवा दिया गया है, वहाँ से आप डाउनलोड कर सकते हैं और पचास रुपये के स्टाम्प पेपर पर उसको बनवा सकते हैं। ठीक है, एस सी एस टी वालों का चाहे वो कितना भी पुराना हो, बस आपके पास में एक बार होना चाहिए लाइफ टाइम, लेकिन कोशिश कीजिएगा कि वो आपके पास में डिजिटल रूप में हो। ओबीसी का कैंडिडेट सवाल करता है कि मेरा एक साल से ज़्यादा पुराना है और तीन साल के अंदर में है, तो ऐसे कैंडिडेट को अफिडेविट देना पड़ेगा। अफिडेविट का फॉर्मेट है वो आपको Teligram पर उपलब्ध करवा दिया गया है। फिर भी आपके मन में अगर किसी भी डॉक्यूमेंट को लेकर संशय है तो आप Teligram ज्वाइन कीजिए, वहाँ पर आपको मेरे मोबाइल नंबर मिल जाएंगे, वहाँ से आप हमसे कॉन्टेक्ट कर सकते हैं। इसके बाद में साथियों अगला जो डॉक्यूमेंट है वो ईडब्ल्यूएस कैटेगरी के लिए है, जो ईडब्ल्यूएस का प्रमाण पत्र बनता है। अब ईडब्ल्यूएस प्रमाण पत्र में डाउट यही है, सेम जो कॉमन डाउट है वही रहता है कि इसकी वैलिडिटी क्या रहने वाली है, तो सेम ओबीसी सर्टिफिकेट की तरह वही वैलिडिटी है। अगर ये आपका एक साल के अंदर का है, लास्ट डेट जो थी फॉर्म की, अगर उससे एक साल के अंदर का है तो आपको कोई भी यहाँ पर साथियों शपथ पत्र बनवाने की जरूरत नहीं है। लेकिन ये एक साल से ज़्यादा और तीन साल के अंडर में है तो फिर आपको एक शपथ पत्र बनवाना पड़ेगा, इसमें कोई डाउट आपके मन में होना नहीं चाहिए। महिलाओं का सबसे कॉमन जो डाउट रहता है वो ये रहता है कि मेरे हस्बैंड के नाम का चलेगा या नहीं चलेगा। तो पहले ये नहीं था वैलिड, लेकिन अभी जो हस्बैंड है उसके नाम का भी वैलिड कर दिया है। अगर वो नहीं है तो आपके पास में अपने हस्बैंड के नाम का तो आपके पास में होना ही चाहिए। ठीक है, दोनों में से जो कॉमन है वो एक तो होना ही चाहिए। अब अगला जो डॉक्यूमेंट है वो साथियों हम बात कर लेते हैं जो कॉमन है, जो इनकम सर्टिफिकेट है आपका। इनकम सर्टिफिकेट आपके पास में होना चाहिए। जो इनकम सर्टिफिकेट वाला जो फॉर्मेट है वो चार पेज का रहेगा। अगर आप बोलोगे कि मैंने तो एक, एक दो पेज का बनवा रखा है तो कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन वो वैलिड जो सक्षम प्राधिकारी है यानी उसके द्वारा ही वो जारी किया होना चाहिए। लेकिन अगर आप वो चार पेज का जो फॉर्मेट मैंने Teligram पर उपलब्ध करवाया है, अगर आप उसे बनवा लेते हैं तो राजस्थान कर्मचारी चयन बोर्ड की तरफ से वो वैलिड किया गया है। पिछले जितने भी दस्तावेज सत्यापन हुए हैं तो उसके लिए मैं आपको ये बता रहा हूँ।
इसके बाद में आईडी प्रूफ कॉमन चीज़ है, कोई भी एक Aadhaar card, PAN card, driving licence, यानी जो फोटोयुक्त आपकी जो आईडी है वो आपके पास में होनी चाहिए। आपका यहाँ पर डीवी के समय ये आपके काम में आने वाला है। इसके बाद में जो करेक्टर सर्टिफिकेट वाला जो मामला है, कैरेक्टर सर्टिफिकेट इसमें दो देने होंगे आपको। एक तो जो आपकी कोई भी जो गजेटेड ऑफिसर है आपका, मान लीजिए उसमें आपके फर्स्ट ग्रेड के दो टीचर हो सकते हैं, ठीक है। अगर वो नहीं है तो उसके अलावा जो ये मान के चलिए कि कोई भी आपके उस रैंक के आपके डॉक्टर हो सकते हैं, ठीक है, आपके सैन्य ऑफिसर भी हो सकते हैं, कोई भी एक गजेटेड ऑफिसर होना चाहिए और वो छः महीने के अंदर के आपके पास में दो चरित्र प्रमाण पत्र होने चाहिए। फॉर्मेट इनका Teligram पर आपको मिल जाएगा। जितने भी डॉक्यूमेंट्स आपको चाहिए बाहर के शपथ पत्र वगैरह सबके फॉर्मेट Teligram पर उपलब्ध करवा दूंगा, ये चीज़ बार बार रिपीट नहीं करनी पड़े। इसके बाद में जो करेक्टर सर्टिफिकेट है, एक करेक्टर सर्टिफिकेट और लगने वाला है, वो आपकी संस्था, जो लास्ट संस्था जो भी डिग्री है। अब बहुत से कैंडिडेट बोलेंगे मैंने बीए के ही डॉक्यूमेंट लगाए, एग्जाम्पल दे रहा हूँ मैं आपको। बहुत से कैंडिडेट बोलते हैं अलग अलग भर्तियों की, मैं तो बीए के डॉक्यूमेंट लगाए हैं, मैंने तो इसमें बीएससी के ही डॉक्यूमेंट लगाए हैं, मैंने पीजी के ही डॉक्यूमेंट लगाए हैं। तो मैं कहने का मतलब सिंपल यही है कि जो लास्ट डॉक्यूमेंट आपका है, चाहे आप वो बीएड के डॉक्यूमेंट लगा रहे हो, चाहे वो एमटेक के डॉक्यूमेंट लगा रहे हो, जो भी डॉक्यूमेंट आप लास्ट लगा रहे हैं उसी का ही आपको यहाँ पर साथियों जो आपका करेक्टर सर्टिफिकेट देना होगा। वो आपकी जो लास्ट संस्था है वो जारी करती है, उसकी कोई वैलिडिटी नहीं होती है, वो चाहे दस साल पुराना है तो भी वही चलने वाला है, ठीक है, आपको नया जारी करवाने की कोई ज़रूरत नहीं है। इसके बाद में एफिडेविट, डीवी के समय जो आपको एफिडेविट चाहिए वो ओनली दो एफिडेविट चाहिए। एक तो संतान संबंधी घोषणा पत्र जो ओनली विवाहित कैंडिडेट को देना है, और इसके अलावा जो विडो और डाइवर्स कैटेगरी से जितने भी कैंडिडेट फॉर्म अप्लाई कर रहे हैं उनको यहाँ पर एक पुनर्विवाह ना करने के संबंध में एक शपथ पत्र देना होगा। ये दो ही आपको शपथ पत्र हैं वो डीवी के समय देने होंगे। Teligram पर आपको इनके फॉर्मेट उपलब्ध करवा दिए गए हैं। इसके अलावा दहेज वगैरह का ये सब आपको अभी नहीं बनवाने हैं, उनके चक्कर में मत पड़िएगा, पैसे बर्बाद करने में कोई फ़ायदा आपका है नहीं। धूम्रपान वगैरह जो जितने भी जो संविधान की शपथ वगैरह है सब आपकी ये डॉक्यूमेंट है ना, ये आपको ज्वाइनिंग के समय चाहिए, जिसके लिए अलग से आपको वीडियो मिल जाएगा। इसके बाद में स्पेशल कैटेगरी की बात करूँ तो इसमें जैसे विडो, डाइवोर्स, स्पोर्ट्स और जो फिजिकली हैंडीकैप्ड और एक्स सर्विसमैन, इनको अपनी अपनी कैटेगरी के जो संबंधित डॉक्यूमेंट है वो आपको हंड्रेड परसेंट लेकर जाने हैं। आप सबको पता है कि एक्स सर्विसमैन जो आपका पीपीओ डिस्चार्ज बुक, इसके अलावा फिजिकल का जो हैंडीकैप्ड है आपका जो यहाँ पर प्रमाण पत्र बनता है डिजिटल वाला, वो आपके पास में होना चाहिए। स्पोर्ट्स का स्पोर्ट्स का सर्टिफिकेट संबंधित संस्था के द्वारा जारी किया हुआ जाना चाहिए, और डाइवोर्स की एक डिग्री जो कोर्ट जारी करता है, और विडो का आपके हस्बैंड का डेथ सर्टिफिकेट और प्लस में एक डॉक्यूमेंट ऐसा जो उनसे आपका संबंध स्थापित करता हो, वो डॉक्यूमेंट आपको डीवी के समय लेकर जाना है। इसके अलावा मैरिज सर्टिफिकेट, जो जितने भी विवाहित कैंडिडेट हैं, ठीक है, तो उनको यहाँ पर सब आपकी जो मैरिज सर्टिफिकेट है वो हंड्रेड परसेंट डीवी के समय लेकर जाना होगा। और अनमेरिड को यहाँ पर बोलते हैं कि हमें क्या शपथ पत्र देना है कि ऐसा कुछ नहीं, अगर आप अनमेरिड है तो आपको इसके संबंध में कोई डॉक्यूमेंट वहाँ पर प्रस्तुत नहीं करना है।
एनओसी संबंधित विभाग से आपको एनओसी मिलेगी। जो भी कैंडिडेट पहले से किसी दूसरी जॉब में कार्यरत राजस्थान में, तो जो एनओसी आपने ली है वो डीवी के समय आपको लेकर जानी होगी। तो ये तमाम डॉक्यूमेंट साथियों अगर आप तैयार कर लेते हैं तो मुझे नहीं लगता कि आपको डीवी के समय कोई भी समस्या आने वाली है। फिर भी आपके मन में कोई डाउट है तो बिल्कुल आप Teligram चैनल ज्वाइन कर लीजिए, वहाँ पर हम सब मिलकर एक दिन आपका लाइव सेशन ले लेंगे और वहाँ पर लाइव सेशन में जितने भी डाउट्स होंगे आपके डॉक्यूमेंट से लेकर वो क्लियर कर दिए जाएंगे। आपको चिंता करने की बिल्कुल ज़रूरत नहीं है। अगर जानकारी आपको इस वीडियो में दी गई उचित लगी हो तो वीडियो को लाइक एंड शेयर जरूर कीजिएगा अपने साथियों के साथ, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। मिलते अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद। जय हिंद।